नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश आज मैं उपस्थित हुआ हूँ एक और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक को लेके, जिसमें एग्जैक्टली हम लोग देखेंगे कि ऑक्सीडेंट या हम उसे एक और चीज़ बोलते हैं ऑक्सीजन free radicals, ठीक है, क्या होते हैं और हमारी बॉडी में क्या करते हैं, ठीक है, और कैसे बनते हैं और हमारी बॉडी में कौन से हार्मफुल फंक्शन करने के लिए हमारी बॉडी के लिए क्यों ये ख़राब हैं, उसके बारे में आपको बताऊंगा। एंड सेकंड हम देखेंगे antioxidant, ये क्या होते हैं और ये हमारी बॉडी में कहाँ होते हैं और क्या कार्य करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। तो antioxidants तो आपने बहुत सुना होगा, ठीक है, लेकिन उससे पहले हम लोग देखते हैं ऑक्सीडेंट या ऑक्सीजन फ्री रेडिकल, क्योंकि दोनों एक दूसरे के लिए हैं, कैसे हम लोग समझते हैं। जो ऑक्सीजन free radicals हैं, जैसे हम क्या बोलेंगे ऑक्सीडेंट, तो इस ऑक्सीडेंट को न्यूट्रलाइज करने वाला या इस ऑक्सीडेंट को के अगेंस्ट वर्क करने वाला कहलाता है क्या, इस ऑक्सीडेंट के अगेंस्ट वर्क करने वाला कहलाता है antioxidants. तो इस ऑक्सीडेंट का एक और नाम होता है ऑक्सीजन free radicals, ठीक है। ये हमारी बॉडी में लगातार बनते हैं, लगातार, जिस दिन आप आ, इस वर्ल्ड में आए हैं तब से लेकर अभी तक और जब तक आप मर ना जाएं तब तक क्या होता है, ये ऑक्सीजन free radicals वर्ड बोल दूं या ऑक्सीडेंट वर्ड बोल दूं, ये लगातार हमारी बॉडी में बनते रहते हैं। क्यों लगातार क्यों बनते हैं? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हमारी बॉडी में लगातार हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। लगातार ऑक्सीजन हमारी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है या बहुत इंपॉर्टेंट ऑक्सीजन है, मतलब गैस है जो हमारी बॉडी में आती है, हमारी बॉडी में जाती है और बॉडी में जाने के बाद लंग्स में जाती है और लंग्स से ब्लड में जाती है और ब्लड से बॉडी के पूरे सेल में, बॉडी हमारी काय की बनी है, बहुत सारी छोटी छोटी सेल हैं जो आपस में मिलके उनने पूरी बॉडी बना दी है। तो पूरी बॉडी की हर सेल में ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल जाता है और हर सेल के पास एक इम्पॉर्टेंट टाइप का फैक्ट्री होती है जो उस सेल के लिए ज़रूरी होती है, क्योंकि हर सेल को काम करना है और हर सेल को काम करना है तो उसको चाहिए होता है एनर्जी, और हर एनर्जी को बनाने के लिए हर सेल के पास खुद की फैक्ट्री होती है जिसका नाम होता है माइटोकॉन्ड्रिया। आप बचपन से सुनते आ रहे होंगे। और इस माइटोकॉन्ड्रिया को काम करने के लिए चाहिए होता है ऑक्सीजन। जब ऑक्सीजन हर सेल में जाएगी, हर सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगी, तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या करेगा, ग्लूकोज का उपयोग करके एनर्जी बनाएगा। और ये जो एनर्जी होती है ये हमारी बॉडी में हर सेल के द्वारा उपयोग में आती है और क्या करेगी, हमारी सेल काम करेगी। क्योंकि ये हमारा जो ऑक्सीजन का बॉडी में जाना और सेल का काम करना लगातार चलता रहता है, नॉन स्टॉप चलता रहता है, क्योंकि लेकिन लिविंग बॉडी में ये प्रोसेस होती रहती है।
जैसे ही माइटोकॉन्ड्रिया ऑक्सीजन का उपयोग करता है, जैसे ही माइटोकॉन्ड्रिया ऑक्सीजन का उपयोग करेगा और वो एनर्जी में कन्वर्ट करेगा ऑक्सीजन का उपयोग करके, तो वो ऑक्सीजन के उपयोग होने के बाद हमारी बॉडी में बनते हैं ऑक्सीजन फ्री रेडिकल या ऑक्सीडेंट, ये बनते हैं। ये very dangerous, very toxic material होते हैं। ये हमारी बॉडी के लिए सबसे ज़्यादा टॉक्सिक जो मटेरियल होता है वो ये होते हैं, ऑक्सीजन free radicals बोल दें या ऑक्सीडेंट बोल दें, जो कब बनते हैं, जैसे ही जैसे ही हमारी बॉडी ने क्या किया, ऑक्सीजन लिया, सेल ने ऑक्सीजन लिया, माइटोकॉन्ड्रिया ने ऑक्सीजन लिया और उस ऑक्सीजन का उपयोग किया और बदले में क्या बना दिया उन्हें, ऑक्सीजन फ्री रेडिकल बना दिया। और तीन टाइप के ऑक्सीजन free radicals बनते हैं। एक का नाम होता है सुपर ऑक्साइड, एक का नाम होता है हाइड्रोजन परऑक्साइड और एक और होता है हाइड्रोक्सिल ग्रुप OH माइनस। ये तीन most important very toxic, most important very toxic material होते हैं जो हमारी बॉडी में हर सेल के अंदर बनेंगे। क्यों बनेंगे? क्योंकि हर सेल क्या कर रही है, ऑक्सीजन को लेती है। क्योंकि हर सेल में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। हर सेल का जो माइटोकॉन्ड्रिया किससे ऑक्सीजन का उपयोग करेगा तो बदले में क्या बनाएगा, ये ऑक्सीडेंट बनाएंगे। और ये जो ऑक्सीडेंट हैं उसमें सबसे पहले बनता है सुपर ऑक्साइड बनता है सबसे पहले, उसके बाद इससे बनता है हाइड्रोजन परऑक्साइड बनता है और इससे बनता है फिर हाइड्रोक्सिल, ये बनता है थर्ड नंबर का, ठीक है। तो ये तीनों most important very toxic oxygen free radicals हमारी बॉडी में लगातार बनते हैं, जो जो हमारी बॉडी के लिए, हमारी सेल को डिस्ट्रॉय करने के लिए, हमारी बॉडी को डैमेज करने के लिए, हमारी बॉडी के हर सेल को डैमेज करने के लिए, बॉडी के अंदर जो डीएनए है, आरएनए है, उसको डैमेज करने के लिए, डीएनए आरएनए की बात कर रहा हूँ मैं, जीन को डैमेज करने के लिए ये वेरी वेरी टॉक्सिक होते हैं। इनका इतना बड़ा फंक्शन होता है। लेकिन गॉड ने क्या कर दिया, भगवान ने हमें, ऊपर वाले ने हमें क्या किया है, हर सेल के पास ये निकल रहा है, ये टॉक्सिक मटेरियल बन रहा है, तो इस टॉक्सिक मटेरियल को न्यूट्रलाइज करने वाला भी एक छोटा सा ऑर्गेनल्स वहाँ पर दिया है। हर सेल के पास एक स्पेसिफिक टाइप का ऑर्गेनल्स होता है जो इनके फंक्शन को या इनको न्यूट्रलाइज करने के लिए, इनको डिस्ट्रॉय करने, इनको क्लीन करने के लिए वहाँ पर होता है। और वो क्लीन करने वाला जो ऑर्गेनल है या वो क्लीन करने वाली जो प्रोसेस है वो कहलाती है antioxidant प्रॉपर्टी कहलाती है, वह antioxidant फंक्शन कहलाता है। तो जो ऑक्सीडेंट है ये हमारी बॉडी में लगातार बन रहे हैं और इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, इसको क्लियर करने के लिए हमारी बॉडी में हर सेल के पास एक क्लीनिंग मटेरियल है। इन टॉक्सिक मटेरियल को क्लीन करने के लिए हम उन्हें बोलते हैं antioxidant. मतलब antioxidant हमारी बॉडी के लिए अच्छे हैं और ऑक्सीडेंट जो है हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं, ठीक है। एक चीज़ इंपॉर्टेंट बता दूं मैं आपको।
ये जो टॉक्सिक मटेरियल निकल रहा है इसमें इतनी बड़ी प्रॉपर्टी होती है कि ये कैंसर प्रोड्यूस कर देता है। कैंसर प्रोड्यूस करने का सबसे most most very most important जो कॉज होता है वो क्या होता है, ये ऑक्सीजन free radicals होते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ते जाती है, यंग एज में तो क्या होता है, ऑक्सीडेंट जितने बनते हैं उसको न्यूट्रलाइज करने वाला जो antioxidant है वो भी अच्छा खासा होता है, बराबर लेवल पे होता है, लगातार हमारी बॉडी क्या करती है, डिफेंस करती रहती है। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ते जाती है, आपकी उम्र बढ़ते जाएगी, तो हर सेल के अंदर का जो antioxidant प्रॉपर्टी होती है वो भी धीरे धीरे कम होने लगती है। इसका मतलब है ये वाली प्रॉपर्टी कैसी हो रही है, कम हो रही है, और ऑटोमेटिकली ये वाली प्रॉपर्टी कैसी होगी, बढ़ रही होगी, ठीक है। क्योंकि हमारी बॉडी तो उतनी ही सेल है और उतनी ही ऑक्सीजन को ले रहा है, लेकिन ये वाला जो फंक्शन है वो कम हो गया है, ये वाला फंक्शन ज़्यादा हो गया है। इसलिए जैसे जैसे आपकी एज बढ़ेगी इसका लेवल बढ़ने लगता है, और इसका लेवल बढ़ने लगता है तो उसके अनुसार आपने देखा होगा जैसे जैसे एज बढ़ती है तो डिफरेंट टाइप की डिजीज़ आने लगती है, लाइक डायबिटीज़ की डिजीज़ आती है वो भी ये कॉज कर सकता है, हाँ बी हार्ट की डिजीज़ आने लगती है वो भी ये कॉज कर सकता है। कैंसर जो होता है आपने सुना होगा, बहुत कॉमन, बड़े जब ज़्यादा एज के हो जाते हैं 50-60 साल में बहुत कॉमनली हमको कैंसर वाला मिलता है। तो उस कैंसर को प्रोड्यूस करने के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्यों होते होंगे आप समझ में आ रहा होगा, क्योंकि जैसे एज बढ़ गई तो इनका लेवल हाई हो गया है, इनको न्यूट्रलाइज करने वाला जो antioxidant प्रॉपर्टी वो कैसी हो गई है, कम हो गई है। इसलिए आपको हमारी डेली रूटीन लाइफ में इस antioxidant प्रॉपर्टी को बनाने के लिए अच्छा खासा डाइट लेना होता है, अच्छा खासा आपको फूड लेना होता है, बाहर से आपको antioxidants लेने पड़ेंगे। क्यों लेने पड़ेंगे? क्योंकि एज के अनुसार क्या होता है, इनका फंक्शन कम हो जाता है। तो ये ऑक्सीडेंट और ये antioxidants जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, I think आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा भी आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिसका मैं आंसर देने का पूरी पूरी कोशिश करूँगा।